तो पहले मैंने मेंशन किया था ज़ीरो एरर को। अब हम जान चुके हैं कि एक ज़ीरो एरर क्या होता है और वर्नियर कैलिपर के लिए इसे कैसे कैलकुलेट करते हैं। चलें अब इस माइक्रोमीटर स्क्रू गेज का ज़ीरो एरर फाइंड करना स्टार्ट करते हैं। हम सबसे पहले स्क्रू गेज के अंदर के गैप को ख़त्म करेंगे, जैसा इस डायग्राम में दिखाया गया है। मेन स्केल पर यहाँ रीडिंग आ रही है ज़ीरो मिलीमीटर्स। सर्कुलर स्केल की रीडिंग यहाँ ली जाएगी मल्टीप्लाई करने से डिवीजन नंबर्स को इस इंस्ट्रूमेंट के लीस्ट काउंट से। लिहाजा अब सर्कुलर स्केल की रीडिंग होगी 24 मल्टीप्लाइड बाय 0.01 मिलीमीटर्स, जो कि इक्वल होगा 0.24 मिलीमीटर्स के। इसका मतलब कि ज़ीरो एरर स्क्रू गेज का होगा मेन स्केल की रीडिंग प्लस सर्कुलर स्केल की रीडिंग, जो बनता है 0 मिलीमीटर प्लस 0.24 मिलीमीटर्स और ये इक्वल होगा 0.24 मिलीमीटर्स के। तो अब ज़ीरो करेक्शन इस स्क्रू गेज की बन जाएगी माइनस 0.24 मिलीमीटर्स। चलिए अब हम अपने टास्क पर आते हैं, यानी कि वायर का डायमीटर फाइंड करते हैं। अगर हम देखें इस फिगर को फिर से, मेन स्केल की रीडिंग आई है 1 मिलीमीटर, जबकि इस वायर को स्क्रू गेज के स्टड और स्पिंडल में प्रेस किया जाता है तो नंबर ऑफ डिवीजन इस सर्कुलर स्केल पर आती हैं 85। लिहाजा सर्कुलर स्केल की रीडिंग होगी 85 multiplied by the least count, जो कि है 0.01 मिलीमीटर्स, और ये इक्वल होगा 0.85 मिलीमीटर्स के। तो मालूम किया गया डायमीटर इस वायर का हमें मिला ऐड करने से मेन स्केल की रीडिंग और सर्कुलर स्केल की रीडिंग को, जो कि बनता है 1 मिलीमीटर प्लस 0.85 मिलीमीटर्स, और ये इक्वल होगा 1.85 मिलीमीटर्स के। अब रिकॉल करें आप हमारी लास्ट वीडियो से, हमने कैलकुलेट की थी दुरुस्त रीडिंग वर्नियर कैलिपर की सब्ट्रैक्ट करते हुए मालूम किया गया डायमीटर सिलेंडर का जीरो करेक्शन से। इसी तरह यहाँ भी हम सब्ट्रैक्ट करेंगे मालूम किया हुआ डायमीटर इस वायर का इसके जीरो करेक्शन से, ताकि हमें इस वायर का दुरुस्त डायमीटर मिल सके, और ये बनता है 1.85 मिलीमीटर्स माइनस 0.24 मिलीमीटर्स, और इससे हमें मिलता है 1.61 मिलीमीटर्स। लिहाजा डायमीटर इस वायर का होगा 1.61 मिलीमीटर्स। ये बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन थी, सही कहा ना? ओके, चलिए अब डिफरेंट मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट के लीस्ट काउंट के बारे में हमने जो भी पढ़ा उसे रिकैप करते हैं। तो हम अब जान चुके हैं कि लीस्ट काउंट रूलर होता है 1 मिलीमीटर का।
जबकि वर्नियर कैलिपर के लिए ये होता है 0.1 मिलीमीटर और माइक्रोमीटर स्क्रू गेज के लिए ये होता है 0.01 मिलीमीटर। तो इसका मतलब हुआ कि तमाम मेजरमेंट्स जो ली जाती हैं एक माइक्रोमीटर स्क्रू गेज से सबसे ज्यादा दुरुस्त होती हैं। ओके, इससे हम आ गए हैं एंड पर माइक्रोमीटर स्क्रू गेज के टॉपिक पे। उम्मीद है आप सब अच्छे से समझ चुके हैं। अभी बहुत कुछ सीखने को है तो हमारे साथ रहिएगा।